तो केम छो मित्रों, welcome back to another vlog. तो मैंने ये liqui moly का 4t additive shooter इस वाली स्प्लेंडर में इस्तेमाल किया था एक महीने पहले। वो वीडियो आपने नहीं देखा तो मैं ऊपर आई बटन में डाल दूंगा, पहले उस वीडियो को ज़रूर देख ले, बाद में ये वीडियो देखना। तो बेसिकली ये लिक्विड आपके बाइक की फ्यूल सिस्टम को पूरी तरह से क्लीन कर देता है। तो उस वीडियो में मैंने कहा था कि एक मंथ के बाद प्रॉपर रिव्यू का वीडियो अपलोड करूँगा। मैंने इसे एक महीने पहले सिक्स लीटर पेट्रोल में डाला था और वो पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है और फिर से मैंने इसमें रिफ्यूलिंग करवा ली है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये आपको परचेस करना चाहिए कि नहीं, और करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये एडिटिव आपको ख़रीदना चाहिए कि नहीं, इसे रियली में बाय करना वर्थ it है कि नहीं है। I believe that कि इतनी बड़ी liqui moly कंपनी है, उसने तो कुछ सोच समझ कर ही इस लिक्विड को रिलीज़ किया है। मैं मानता हूँ कि अगर आपके पास भी पाँच साल या दस साल पुरानी बाइक है तो ये लिक्विड आप ज़रूर ख़रीदिए। और अब मैं बात करता हूँ इसके एडवांटेजेस की। इस लिक्विड को इस स्प्लेंडर में डालने के बाद इसमें थ्री मेजर चेंजेस आए हैं। तो सबसे पहला चेंजेस है वो है इसका थ्रोटल रिस्पॉन्स। तो जब आप पुरानी bikes में थ्रोटल लेते हो तो बाइक लेग करती है और कभी-कभी बंद हो जाती है। मेरी इस वाली स्प्लेंडर में ऐसा बहुत होता था। ये एडिटिव इस स्प्लेंडर में डालने के बाद जब भी मैं सडन थ्रोटल देता हूँ तो पावर में लेग नहीं होती और ये तुरंत पिकअप पकड़ लेती है। तो मुझे लगता है कि फ्यूल सिस्टम क्लीन होने की वजह से इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी बढ़ी है। अभी तो मेरे पास मोटो व्लॉगिंग का सेटअप नहीं है तो मैं उस चीज़ को आपको नहीं बता पाऊँगा, लेकिन जब आप खुद ये लिक्विड अपनी बाइक या स्कूटी में डालोगे तब ही आपको पता चलेगा कितने काम का लिक्विड है। अब आते हैं पॉइंट नंबर टू पे। तो मुझे लग रहा है कि इसकी माइलेज थोड़ी इंक्रीज हो चुकी है और बाइक चलने में स्मूथ हो चुकी है पहले के कंपैरिजन में। और पॉइंट नंबर थ्री, इसकी इंजन की आवाज़ में थोड़ा बदलाव आया है और इंजन पूरी तरह खुल चुका है, यानी कि मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इसने पूरी फ्यूल सिस्टम अच्छी तरह क्लीन कर ली है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। ये बहुत ही अच्छा काम करता है, मेरे ओपिनियन में ये वर्थ it है। तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप Amazon या Flipkart से ख़रीद सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो चुके हो, और नहीं हुए तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में।